Hi everyone, welcome back to my channel. और मेरे चैनल का नाम है varsha beauty care. आशा करती हूँ दोस्तों कि आप सब अच्छे होंगे। जो आज का ये व्लॉग है ना, ये मोस्ट रिक्वेस्टेड व्लॉग है। जी हाँ, आप लोगों ने फरमाइश की थी कि मैं Mishthi की full day routine आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँ, तो बस जी मैं हाजिर हो गई हूँ व्लॉग लेकर। तो प्लीज़ व्लॉग को एंड तक ज़रूर देखिएगा, I am sure आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ like share और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। सबसे पहले Mishthi उठते ही फ्रेश होने के बाद ना योगा वगैरह करती है, जो भी उसे एक्सरसाइज करना पसंद है वो करती है। उसके बाद मैंने इसके बालों में ऑयल लगा दिया था। 1 घंटे के लिए मैंने इसके बालों में ऑयल लगाकर छोड़ दिया था और उसके बाद मैंने इसके बालों में अच्छे से शैम्पू किया था। और चंपी मैं हफ्ते में एक बार ज़रूर करती हूँ ताकि माइंड जो है वो रिलैक्स हो जाए और बालों की ग्रोथ भी अच्छी होती है हेयर ऑयलिंग से। तो ये फुल वीडियो आपको मेरे चैनल पर देखने को मिल जाएगा फ्रेंड्स। हेयर ऑयलिंग की Mishthi की वीडियो मैंने बना दी है, प्लीज़ वीडियो की प्लेलिस्ट को चेक ज़रूर कर लीजिएगा। और शैम्पू की वीडियो भी मैंने शेयर कर दी है दोस्तों। यहाँ पर Mishthi नहा चुकी थी और उसके बाद Mishthi को ना दिया लगाना आ गया है, तो वो दिया लगा लेती है। तो पूजा वगैरह करती है Mishthi सुबह उठते ही। और यहाँ पर आप देख सकते हो Mishthi पूजा कर रही है। यहाँ पर उसे बहुत शौक़ है ये सब कुछ करने का। मैंने कभी उसे इन चीज़ों के लिए फ़ोर्स नहीं किया है, बस वो देखती थी मुझे और मुझे देखते देखते उसे भी शौक़ चढ़ा, उसे अच्छा लगने लगा। एक तरह से आप ये कह सकते हो। मुझे कभी भी Mishthi को ना किसी भी काम के लिए फ़ोर्स नहीं करना पड़ता है। लेकिन ये चीज़ें मैं अपने बच्चों को ज़रूर समझाती हूँ, बताती हूँ कि दो वक्त हमें प्रार्थना जो है ज़रूर करनी चाहिए, दिया लगाना चाहिए, बहुत अच्छा होता है, मन को शांति मिलती है। ये चीज़ें ज़रूर समझाती हूँ। तो इसके बाद आप देख सकते हो मैं थोड़ी देर में आपसे मिल रही थी और ये Mishthi को नहलाने के बाद मैं भी नहा चुकी थी। और इसके बाद मैं Mishthi के बालों को यहाँ पर आप देख सकते हो टावल की हेल्प से ड्राई कर रही हूँ। और मैं जितना कोशिश होता है ना इसके बालों को नॉर्मल हवा में ही सूखने देती हूँ, हेयर ड्रायर का इस्तेमाल नहीं करती हूँ। वैसे भी इस मौसम में तो बाल जल्दी सूख ही जाते हैं, लेकिन सर्दी के टाइम में मैं यूज़ कर लेती हूँ हेयर ड्रायर। अब मैं यहाँ पर हीलिंग की ये एलोवेरा जेल लगा रही हूँ इसके बालों में, क्योंकि Mishthi के बाल जो है ना बहुत ही सिल्की स्मूथ से बाल हैं, तो बहुत जल्दी उलझ जाते हैं। और वैसे भी ना एलोवेरा जेल बालों के लिए अच्छी होती है, हेयर ग्रोथ बहुत अच्छी करती है बालों की, हेयर फॉल नहीं होता है एलोवेरा जेल लगाने से। तो मैं वैसे भी लगा देती हूँ, सीरम वगैरह मैं कम ही इस्तेमाल करती हूँ, लगाती हूँ सीरम भी लेकिन बहुत कम लगाती हूँ। एलोवेरा जेल का इस्तेमाल मैं ज़्यादा करती हूँ। अब मैं यहाँ पर Mishthi के फेस पर भी एलोवेरा जेल लगा रही हूँ। वैसे मैं कभी कभी सनस्क्रीन भी लगा देती हूँ, लेकिन घर पर रहती है तो मैं ज़्यादातर एलोवेरा जेल ही लगाती हूँ। एलोवेरा जेल ना वैसे भी बच्चों के लिए सेफ़ होती है, स्किन और हेयर दोनों के लिए है। Mishthi अपने आप लगा रही है, लेकिन मैं क्या करूँ, मैं भी माँ हूँ भाई, मुझे भी अच्छा लगता है Mishthi को ये सब चीज़ें लगाना, तो कभी कभी मैं भी लगा देती हूँ उसके फेस पर, हाथों पर, पैरों पर। तो वैसे वो खुद ही लगाना पसंद करती है। अब यहाँ पर Mishthi लगा रही है गुड वाइब्स की बॉडी लोशन। इसकी परचेज लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, चेक कर लीजिएगा। ये काफ़ी अच्छा बॉडी लोशन है, अगर आपके बच्चे भी 10 साल से ऊपर हैं तो आप लगा सकते हैं, बिल्कुल सेफ़ है और काफ़ी सॉफ्ट और स्मूथ बनाता है आपकी स्किन को, हाइड्रेट भी रखता है। मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है ये बॉडी लोशन। अरमान भी इसे यूज़ कर लेता है और राज भी।
और मैं यहाँ पर आपको बताऊँ फ्रेंड्स, मैंने Mishthi के लिए ये चेयर और टेबल जो है वो ऑर्डर की थी अमेज़ोन से, लेकिन इसका साइज़ Mishthi के अकॉर्डिंगली नहीं था, छोटा रह गया था। और ये 4 से 5 साल के बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा है। इसकी परचेज़ लिंक भी मैं आपको दे दूँगी, चेक कर लीजिएगा। अगर आप किसी को गिफ्ट वगैरह देना चाहते हैं या अपने बच्चे के लिए लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हो, काफ़ी सेफ़ है। मतलब इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, प्लास्टिक क्वालिटी बहुत अमेजिंग थी, प्राइस वाइज भी ठीक है और इतने प्राइस में इतनी क्वालिटी बहुत अच्छी थी, इसमें स्पेस भी काफ़ी था। तो इसकी परचेज़ लिंक भी मैं आपको दे दूँगी, चेक कर लीजिएगा अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं।
अब 11 बज गई थी
तो 11 बजे करीब मैं Mishthi को फ्रूट्स वगैरह देती हूँ, तो फ्रूट्स बहुत शौक से खाती है। Mishthi को फ्रूट्स बहुत पसंद है और वो हर तरह का फ्रूट्स खा लेती है, नखरे नहीं दिखाती है। लेकिन हाँ, Mishthi को फ्रूट्स वगैरह बहुत पसंद है, वो खा लेती है। बस फ्रूट्स खाने के बाद Mishthi का मन हो रहा था कि वो डांस करे, तो वो डांस कर रही थी। Mishthi को ना डांस का बहुत शौक है, मेरी तरह मुझे भी बहुत शौक है। आपने देखा ही होगा इंस्टाग्राम रील्स की वीडियो में, अगर नहीं देखा है तो चेक कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा इंस्टाग्राम का भी। वहाँ पर मैंने Mishthi के भी डांस वीडियो शेयर किए हुए हैं और अपने भी। और यहाँ पर अब Mishthi पढ़ रही थी, बस उसका पढ़ने का मूड था तो वो पढ़ रही थी। मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, मैं Mishthi को कभी भी किसी भी काम के लिए फोर्स नहीं करती हूँ। और ये जो Mishthi की हेयर में आप मेहंदी देख रहे हो, ये वीडियो भी मेरे चैनल पर अपलोड है, तो प्लीज़ चेक कर लीजिएगा वीडियो की प्लेलिस्ट को। और ये जो आप देख रहे हो ना फ्रेंड्स, ये Mishthi को खुद से करना बहुत अच्छा लगता है। वो जब भी कुछ ऐसी चीज़ें होती है ना तो घर को मतलब मैनेज करना, सेट करना और चीज़ों को अपनी जगह पर रखना Mishthi को पसंद है, वो कर लेती है। वैसे इस व्लॉग में आपको Mishthi की पसंद नापसंद भी पता चल जाएगी। यहाँ पर मैं Mishthi के बालों को कट कर रही हूँ। यहाँ पर थोड़े से जस्ट मैं इक्वल कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा कट नहीं करूँगी। वैसे मैं Mishthi के बाल बाहर ही कटवाती हूँ, लेकिन अभी थोड़े से जो होते हैं ना मैं नीचे से ट्रिम कर देती हूँ अपने आप से। तो यहाँ पर आप देख सकते हो Mishthi के थोड़े थोड़े से बाल जो है मैंने कट कर दिए हैं फ्रेंड्स। बहुत ज़्यादा कट नहीं करूँगी क्योंकि रिबन में चोटियाँ बनानी होती है ना, तो उसमें रिबन में फिर ये बाल आते नहीं हैं, अच्छे नहीं लगते हैं कटे हुए। नेक्स्ट आप यहाँ पर देख रहे हो कि अब मैं Mishthi के बालों में कंघी कर रही हूँ, चोटी बनाऊँगी, उसकी बाल सुलझा रही हूँ क्योंकि उसके बालों को वॉश किया था मैंने आज और इतने इतने मैंने कट कर दिए थे। और मैंने ज़्यादा कट नहीं किए क्योंकि मुझे स्कूल अभी इसके ओपन हो जाएंगे ना तो रिबन में चोटियाँ बनानी होती हैं और रिबन में ना वो कटिंग वाले जो हेयर होते हैं ना छोटे छोटे से, वो बाहर आ जाते हैं और मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो इसलिए मैंने ज़्यादा कट नहीं किए हैं, बस उतने ही किए हैं जितने की रिबन में अच्छे से चोटियाँ बन जाएँ। तो यहाँ पर मैंने Mishthi की चोटी बना ली है, बस हम साथ साथ मूवी देख रहे थे। फ्रेंड्स अगर आप आगे भी ऐसे प्यारे प्यारे vlogs देखना चाहते हैं Mishthi के या अरमान के भी, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स, मैं ज़रूर शेयर करूँगी। और नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं वो भी ज़रूर बता दीजिएगा। और ये व्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ दोस्तों व्लॉग को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। साथ में जो बेल बटन है इसे प्रेस कर देना ऐसे ही प्यारे प्यारे videos और vlogs के लिए। आपको मेरे चैनल पर skin care, hair care, DIY, makeup tutorial, clothing haul, shopping haul, makeup products review और ऐसे ही प्यारे प्यारे vlogs आप और भी देख सकते हो फ्रेंड्स। और इंस्टाग्राम पे भी मैं अपने फैमिली पिक्चर्स जो है अपलोड करती रहती हूँ, पोस्ट करती रहती हूँ, तो वहाँ भी ज़रूर फॉलो कर लीजिए। ये जो आप देख रहे हो ना माँ और बच्चे की जो ये आप एक स्टैचू टाइप देख रहे हो, ये Mishthi ने बनाया था मेरे लिए मदर्स डे पर। ये न्यूज़पेपर की हेल्प से Mishthi ने बनाया था। Mishthi का आर्ट एंड क्राफ्ट में ना हाथ बहुत अच्छा है, बहुत साफ़ है।
अब शाम के वक्त Mishthi पीनट बटर और ब्रेड खा रही है यहाँ पर।
तो अब 4 बज रहे हैं, तो बस 4 बजे करीब Mishthi पौधों में पानी दे रही थी। उसको बहुत अच्छा लगता है पौधों में पानी देना, वो राज के साथ ना देती रहती है पौधों में पानी, तो उसको अच्छा लगता है ये सब काम करना।
और शाम के वक्त ना Mishthi फिजिकल एक्टिविटी में राज के साथ कोई ना कोई गेम ज़रूर खेलती है, कभी राज के साथ, कभी मेरे साथ, कभी अरमान के साथ। तो थोड़ा बहुत हम, आप जानते ही हो कि आज के टाइम में फिजिकल एक्टिविटी भी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है बच्चों की अच्छी ग्रोथ के लिए और हाइट के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। बस इसके बाद हम सब ने डिनर किया और डिनर के बाद Mishthi सो गई थी। रात को 9 से 9:30 बजे के बीच में ना Mishthi सो जाती है। ये बहुत अच्छी बात है। वैसे भी हम सभी को और बच्चों को भी समय पर सोना चाहिए और समय पर उठना चाहिए, जो कि हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। और दोस्तों मैं आपको बताऊं कि एक व्लॉग में सब चीज़ें दिखा पाना पॉसिबल नहीं होता है। I hope कि आप इस बात को समझेंगे और उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको आज का ये व्लॉग पसंद आया होगा। आगे भी अगर आप ऐसे व्लॉग देखना चाहते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस ऐसे ही प्यारे प्यारे vlogs और videos के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल बटन को हिट कर देना। दोस्तों मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you.